भाई साहब मजा आ गया, स्वाद आ गया। ये जो सो कॉल्ड खालिस्तानी थे ना, इन्होंने बोला था आठ तारीख को हम ये करेंगे, ये करेंगे, ऐसा करेंगे। एक तो इनकी प्रोटेस्ट दुनिया भर में जो उन्होंने प्लान करी थी फ्लॉप हो गई। जब जब ये सामने आएंगे ना अपने गंदे शक्ल लेके ये, तब तब सारे के सारे हिंदुस्तानी, हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई सब एक हो जाना और इनके सामने दीवार बढ़ के खड़ी हो जाना। क्योंकि वो जो कॉन्सुलेट है ना दोस्तों, वो जो हाई कमीशन है, वो जो एम्बेसी है, वो आपका घर है, वो हिंदुस्तान की मिट्टी है। और हिंदुस्तान की मिट्टी में ना कुत्तों और सुअरों को लोटना।
ऐसा क्लिप देखा, आप देख सकते हो किस तरीके से इस वीडियो में बात हो रही है खालिस्तानियों के साथ जो ट्रीटमेंट हुआ है अभी कनाडा में, उसके बारे में बात हो रही है। आपको मैं बताना चाहूँगा कि भारत से बाहर जितने भी सिख रहते हैं वो सारे खालिस्तानी नहीं रहते हैं। ये सबसे पहले तो आप अपनी गलतफहमी दूर करें। इसमें बहुत लिमिटेड लोग हैं, कम अमाउंट में लोग हैं जो कि पाकिस्तान के बेवकूफ़ों से, पाकिस्तान के जिहादियों से थोड़ा सा कनेक्टिविटी बनाकर उनका ब्रेन वॉश जो है वो लोग हैं। अगर आप इंग्लैंड में भारत के मैचेस देखें तो सिख बहुत बड़े नंबर में इंडिया की जर्सी पहनकर आते हैं इंडिया को सपोर्ट करने के लिए। तो ये आप दिमाग से निकाल दें। पहले ये पूरा वीडियो देखते हैं, वीडियो की बात करते हैं इस टॉपिक पर बात। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें।
आज क्या हुआ, मुस्कुरा रहे हो भाई साहब, मजा आ गया, स्वाद आ गया। ये जो सो कॉल्ड खालिस्तानी थे ना, इन्होंने बोला था आठ तारीख को हम ये करेंगे, ये करेंगे, ऐसा करेंगे। एक तो इनकी प्रोटेस्ट दुनिया भर में जो उन्होंने प्लान करी थी फ्लॉप हो गई। कुछ बेरोजगार बंदे जो यहां से गए कनाडा सिटीजनशिप लेने के लिए, ठीक है, जो जिनको बोला इन लोगों ने कि भाई तुम हमारे साथ खड़े हो जाओ, ये सब, वो कुछ लोग खड़े थे। अच्छा, टोरंटो में एक ऐसी चीज हुई जिससे कि मेजर का खून पांच किलो बढ़ गया। वहां पे एज यूजुअल अपना रोना लेके, अपना वो गंदा सा झंडा लेके, so called you know the Khalistani ये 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 उनके सामने खड़े हो गए इंडियंस। अब खालिस्तानी ऐसे हो गए भैया, ना धोबी का कुत्ता ना घर का ना घाट का, धोबी का कुत्ता ना घर का ना घाट का। अच्छा, इसका क्या मतलब है? भारत के रहे नहीं, क्योंकि भारत के साथ गद्दारी करके विदेश गए थे, ठीक है। और विदेश की जहां पे सेटल हो गए, चाहे कनाडा, चाहे यूके, चाहे ऑस्ट्रेलिया, चाहे यूएस, वहां की इनको वैल्यू समझ में नहीं आती, क्योंकि बेसिकली ये आतंकवादी हैं, दिल से तो आतंकवादी है ना, दिमाग तो इनका पैदल है, काम ये लोग जानते नहीं, कोई स्किल्स है नहीं, इनमें से कोई डॉक्टर, कोई इंजीनियर, कोई साइंटिस्ट तो निकलता नहीं है, कोई बड़ा तगड़ा बिजनेसमैन, IT, जो IT industry चलाए, ऐसा तो कोई नहीं निकलता है। तो एक खच्चर के खच्चर खोते हैं ये लोग। अच्छा, ये लोग खड़े हो गए झंडा लेके, वहां पे इंडियंस आ गए सामने, इंडियंस आ गए सामने वहां पे खड़े होके। और मैं जो हमारी एनआरआई कम्युनिटी है, मैं आपको सल्यूट करता हूं और मैं आपको नमन करता हूं, जय हो। मजा आ गया बॉस, मजा आ गया।
आज संडे का दिन है दोस्तों, आज मजा आ गया। ठीक है, मैं एक बात कहना चाहता हूं यहां पे, जब जब ये सामने आएंगे ना अपने गंदे शक्ल लेके ये, तब तब सारे के सारे हिंदुस्तानी, हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई सब एक हो जाना और इनके सामने दीवार बढ़ के खड़ी हो जाना, क्योंकि वो जो कॉन्सुलेट है ना दोस्तों, वो जो हाई कमीशन है, वो जो एम्बेसी है, वो आपका घर है, वो हिंदुस्तान की मिट्टी है। और हिंदुस्तान की मिट्टी में ना कुत्तों और सुअरों को लोटना नॉट अलाउड. और मुझे बहुत खुशी हुई जो कनाडा के हमारे एनआरआई भाई बहन वहां पे पहुंचे और वहां पे खालिस्तानी को बड़ा जोश चढ़ा, बड़ा जोश चढ़ा, बैरिकेड। अच्छा, एक तरफ ये थे सो कॉल्ड खालिस्तान, खालिस्तान तो कुछ चीज है ही नहीं ना, सब फ्रॉड है ये, सो कॉल्ड खालिस्तानी यहां पे, राइट, और एक तरफ अपने एनआरआई। एक खालिस्तानी के मन में उबाल चढ़ा कि मैं जाऊं, मैं कुछ करूं, मैं you know I should do something. वो बैरिकेड तोड़ के भागा। वहां पे कनाडा का पुलिस वाला खड़ा था, दो थप्पड़ मारे खालिस्तानी जमीन पे, दो थप्पड़ मारे उसके मुंह में, कहता है इधर बहुत खून उबाल मार रहा है तेरा, बहुत खून उबाल मार रहा है। चौथी फेल फाड़, पांचवी फेल फटाक, ऐसा मारा इनके, पकड़ के फिर अंदर डाला इनको। फिर बाद में पता नहीं इनको छोड़ा छाड़ा क्या करा। लेकिन ये होना चाहिए दोस्तों, जब भी ये खालिस्तानी, सो कॉल्ड खालिस्तानी सुअर, जब भी ये आए किसी भी इंडियन हाई कमीशन के सामने, कॉन्सुलेट के सामने, एम्बेसी के सामने, वहां पे इनको तिरंगे की एक दीवार मिले। अब थोड़ी सी कॉमेडी कर लेते हैं। पाकिस्तान से नया कॉमेडी सर्कस शुरू हुआ है। तहरीक लब्बैक पाकिस्तान का लीडर मौलाना साद रिजवी, इसने यह बोला है कि पाकिस्तान को स्वीडन के ऊपर हमला कर देना चाहिए, अटैक, बिल्कुल। तो यह कहता है कि इनको अटैक कर देना चाहिए और तब ये इस्लाम के खिलाफ जो बकवास करते हैं, ये इनकी बकवासें रुकेंगी, इनको कर देना चाहिए अटैक स्वीडन पे। और you have insulted Quran, so we declare ऐलान जंग अगेंस्ट यू। शाबाश, ये देखो यार, Pakistani PM along with navy, army and air force chief should summon the ambassador of Sweden to tell him. ओए होए, साद रिजवी, तू तो बड़ा सोना मुंडा निकला रे। साद रिजवी, साद रिजवी कहता है कि पाकिस्तानी प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ, कटोरा आजम, भीख मांगता है जो, वो एयरफोर्स, नेवी और आर्मी के चीफ जो कि प्लॉट घेरते हैं लाहौर में, इस्लामाबाद में, कॉर्नर प्लॉट घेरते हैं ना डीएचए के, जिनका काम था कश्मीर घेरना, लेकिन उन्होंने पाकिस्तानी वो वाले आर्मी चीफ, नेवी चीफ और एयरफोर्स चीफ, इनको बुलाओ और स्वीडन को बोलो कि तुमने इस्लाम की बेइज्जती करी है, हम तुम्हारे ऊपर ऐलान जंग करते हैं।
मैं बता रहा हूं भाई साहब, अब ये देखो क्या होगा, पाकिस्तानी आर्मी अटैक करेगी, ठीक है, स्वीडन के ऊपर। ये जाएंगे अपने टैंक पर, टुक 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 टुक, खुद के बॉर्डर तक पहुंच के, राइट, इनके टैंक का तेल खत्म हो जाएगा, खड़क, तो टैंक वहीं पर रुक गए। फिर उन्होंने बोला कि नहीं, हम टैंक से नहीं जाएंगे स्वीडन, पाकिस्तान इंटरनेशनल एयर एयरलाइंस की फ्लाइट मंगाओ, उसमें जाएंगे। तो दस जहाज मंगाएंगे, उसमें पाकिस्तानी बैठेंगे, ठक ठक ठक, बीच में रुकेंगे ये कहीं पे मलेशिया फलेशिया रिफ्यूल करने के लिए। मलेशिया इनके जहाज पकड़ लेगा, क्या यार तुमने तो उसका पैसा ही नहीं दिया। फिर ये वहां पे खड़े हो जाएंगे, आधे लोग डिपोर्ट हो जाएंगे, आधे लोग कहेंगे नहीं हमारे अंदर जज्बा है, हम जज्बे वाली कौम हैं, हम स्वीडन पहुंच के दिखाएंगे, हम जिहाद करके, जिहाद नहीं जहाद करके दिखाएंगे, ठीक है, ये और इनका टंटा एक जहाद का। एनीवे, ये किसी तरीके से स्वीडन पहुंचेंगे और जैसे ही पाकिस्तानी आर्मी घुसेगी ना स्वीडन के अंदर, आपको पता है क्या होगा जिहाद के नाम पे, सोचिए क्या होगा। पाकिस्तानी आर्मी अपनी वर्दी उतारेगी, अपने हथियार फेंकेगी नाली में, ठीक है, और वहां पे इलीगल इमिग्रेंट बन के वहीं पे रह जाएंगे। देख लेंगे कहां पे ज्यादातर पाकिस्तानी रह रहे हैं, उन्हीं के।
तो दोस्तों ये वीडियो यहाँ पर होता है समाप्त। आपने देखा किस तरीके से इस वीडियो में बात हो रही थी, खालिस्तानियों को करारा जवाब मिला है कनाडा में। आपने देखा होगा हाल ही में खालिस्तानियों ने फिर उत्पात मचाना शुरू कर दिया है। अभी आपने देखा होगा कि हमारी जो एम्बेसी है उस पर अटैक हुआ, फिर जलाई गई, इस तरीके की चीज़ें हो रही हैं। बेसिकली मेरे हिसाब से जिस कंट्री में ये घटनाएं हो रही हैं, हमें उनकी टॉप लीडरशिप से बात करके उन लोगों पर कड़े एक्शन लेना चाहिए, क्योंकि आज के टाइम पे इंडिया में भी अगर कोई क्रिमिनल है, क्रिमिनल एक्टिविटी करता है, तो कहीं ना कहीं से वो कहीं ना कहीं से सीसीटीवी में कैप्चर हो जाता है। तो विदेशों में तो ये डेफिनेटली पॉसिबल है। तो जिस तरीके से भी आप कोशिश करें उन लोगों तक पहुँचें, उन लोगों का मतलब एक्चुअली में उन लोगों का पता करें, तो फिर हम ये बहुत आसानी से कर सकते हैं। और अगर ये हमने किसी तरीके से कर लिया तो डेफिनेटली फिर उन लोगों को सज़ा मिलने लगी, तो इनका जो ये छोटा सा ग्रुप है इसकी बैंड बच जाएगी। खालिस्तानी ज़्यादातर पाकिस्तानी होते हैं, कई तो फेक आईडी, फेक अकाउंट बनाकर सिखों का नाम यूज़ करके भारत में आग लगाने की कोशिश करते हैं, और बहुत सारे हैं भी खालिस्तानी जो कि इस तरीके की हरकत करते हैं। सिद्धू मूसेवाला उनमें से एक था। सिद्धू मूसेवाला के हालांकि बहुत बड़ी फ़ैन फॉलोइंग है, बहुत बड़ी फ़ैन फॉलोइंग है। उनके जो टैलेंट का तो मैं भी फ़ैन हूँ, उनके गाने तो मैं भी सुनता हूँ, बट उन्होंने भी बहुत कोशिश की बहुत लोगों का ब्रेन वॉश करने की, तो उसका मैं फ़ैन नहीं हूँ। सिद्धू मूसेवाले का तो मैं फ़ैन हूँ, डेफिनेटली हूँ, उनके गाने सुनता हूँ, बट जिस तरीके से वो भिंडरावाला को प्रमोट करते थे, पंजाबी लैंग्वेज सुनने में अच्छी लगती है क्योंकि हमें समझ में नहीं आती है पंजाबी लैंग्वेज में, उन्होंने अपने गाने में खालिस्तान समर्थित बहुत सारी चीज़ें की हैं, आपको भी पता होगा, वो अब तो सब जग जाहिर है। अब उनका एक नया गाना है जो कि काफ़ी अच्छा है, जिसमें वो खुद हैं और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की वजह से वीएफएक्स की मदद से वो बनाया गया है, तो आप समझ सकते हो किस तरीके से उनको मतलब वीडियो में लाया गया है। तो आपको क्या कहना है इस टॉपिक के बारे में, कमेंट में अपनी राय दें, चैनल को सब्सक्राइब करना, लगातार ऐसे।